Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में Delhi police head constable AWO TPO का जो 2014 में आपका एग्जाम हुआ था उसमें जो आपके मैथ के क्वेश्चन पूछे गए थे उनको आज हम लेके आए। मैंने क्या कर रखा है, सारे क्वेश्चंस को ऑलरेडी सॉल्व कर रखा है, बस आप समझते हुए चलिएगा, मैं एक्सप्लेन करूंगा। ओके, आप जो एग्जाम देने वाले 28 27 में आपका होने वाला है, तो देख लीजिए आपके किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए थे और जो मैथ के क्वेश्चन थे उनका लेवल क्या है। तो आज हम इसका पूरा सॉल्यूशन आपको दिखाएंगे। 25 क्वेश्चन आपके मैथ के पूछे जाते हैं और इसके बाद मैं आपको डेली टेन टेन क्वेश्चन का आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है आपका दिल्ली पुलिस। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके, पहला क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों आपका है परसेंटेज से। तो क्वेश्चन में बोला गया है what is the fifty percent of रुपये थर्टी फोर। थर्टी फोर का फिफ्टी परसेंट कितना होगा ये आपको बताना है। काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, जैसा मैंने बोला था ऑलरेडी मैंने सॉल्व कर रखा है। तो करना क्या है, हमें fifty percent of thirty four, percentage का साइन को रिमूव करते हैं तो हम क्या करते हैं, हंड्रेड से डिवाइड करते हैं। ओके, मैंने क्या किया यहाँ पे, मैंने कट ना करके मैंने क्या किया, फिफ्टीन और थर्टी फोर का मल्टीप्लाई कर लिया है। तो आप मल्टीप्लाई करोगे तो you will get five hundred ten divided by hundred. अगर जितने भी जीरो हमारे वन के साथ डिनोमिनेटर में होते तो कैलकुलेशन उतना ही आसान हो जाता है। तो करना क्या होता है, हम जितने जीरो होते हैं उतने ही डेसिमल लास्ट वाले डिजिट से काउंट करके लगा देते हैं, तो आपका हो जाएगा फाइव पॉइंट वन ज़ीरो रुपये। यानी कि जो आपका यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर। तो देख लीजिए किस तरीके के क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं, सेम इसी पैटर्न पे आपके पूछे जा सकते हैं। I hope आप सभी लोग तो तैयारी में लगे हुए होंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू आपका देखो फिर से ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। तो इजी क्वेश्चन है, टाइम वेस्टिंग क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं। कुछ क्वेश्चन आपके होते हैं डायरेक्टली लग जाते हैं, कुछ में हमें कैलकुलेशन करनी होती है। तो ये उन्हीं में से एक है जिसमें आपको सिंप्लीफाई करना ही पड़ेगा। 80% percent of 370 plus 24 percent of 210 minus question mark के प्लेस पे क्या वैल्यू आएगा वो आपको बताना है, जो कि आपका इक्वल किसके है, 118 के। मैंने क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे यहाँ पे एक्स को लिख लिया है। ओके, तो ऑफ के प्लेस पे मैंने मल्टीप्लाई लिख लिया, ये लाइन आपका सिंपली बन गया। Now percentage का साइन फिर से हमें रिमूव करना है, divided by hundred multiply three seventy plus twenty four upon hundred multiply two hundred ten minus का। अब मैंने क्या किया, ये वन हंड्रेड एटीन है, मैं इसको लेफ्ट हैंड पे ले आया और एक्स को मैं राइट हैंड पे लेके गया। जब एक्स को इधर लाएंगे तो प्लस का हो जाएगा और वन हंड्रेड एटीन नाइन जो है वो माइनस का हो जाएगा। जीरो से आपका जीरो कैंसिल, फिर आप देख लीजिए सिंपल सी फिर आपकी कैलकुलेशन है। कैलकुलेशन करने के बाद जो आपका आंसर आएगा वो आएगा टू हंड्रेड फिफ्टी एट, यानी कि जो आपका ऑप्शन होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर वी हो जाएगा। ओके, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्ड।
अगर हम किसी भी एग्जाम की तैयारी करें तो हमें उसके लास्ट ईयर के जो PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन है वो देख लेने चाहिए, जिससे कि हमें एग्जाम का पैटर्न पता लग जाता है, एक आइडिया लग जाता है कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन आपका क्या है, क्वेश्चन था आपका आई गेन 70 पैसेज ऑन रुपये 70, ओके माई गेन परसेंट इज कितना होगा, आपको परसेंट बताना है। अगर मैं सत-, 70 पैसे का मुझे प्रॉफिट हो रहा है किस पे, 70 रुपये पे, तो क्या लिखना है, 70 रुपये आपको नीचे लिखना है, 70 पैसे ऊपर लिखना है। कभी भी हम रेशियो को सॉल्व करते हैं, फ्रैक्शन को सॉल्व करते हैं, तो हमारे यूनिट हमेशा सेम होने चाहिए। तो इसीलिए मैंने क्या किया है, रुपये को मैंने पैसे में चेंज कर लिया, मल्टीप्लाई 100 कर लिया, 100 से आपका 100 कैंसिल हो गया, 70 से 70 वन टाइम कैंसिल हो गया, यानी कि जो आपका आंसर आया है 1% आएगा। तो इसका भी जो आपका करेक्ट जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर 2 1% होगा। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 4। तो ये आपका एग्जाम जो 2014 में हुआ था, अब आपका 8 साल बाद होने जा रहा है। तो देखिए कैसे क्वेश्चन थे उस एग्जाम में। तो क्वेश्चन नंबर 4 आपका है the length of a room, एक रूम की जो लेंथ है वो 5.5 मीटर है एंड उसकी जो ब्रेथ है वो आपकी है 3.75 metre and find the cost of paying the floor by the slabs at the rate of 1800 पर स्क्वायर मीटर। कॉस्ट आपको बतानी है आपको, ओके, फ्ल-, फ्लोर पे बाय स्लैब करना, ओके। तो कॉस्ट कैसे निकालते हैं, पहले हम उस फ्लोर का एरिया निकालते हैं, फिर मल्टीप्लाई करते हैं रेट से। तो कॉस्ट इज इक्वल टू हो गया area multiply rate पर स्क्वायर मीटर जो उसमें गिवन होता है। तो एरिया क्या है, देखो लेंथ ऑफ ब्रेथ गिवन है तो इसका मतलब रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल के एरिया लगेगा एल इंटू बी, मल्टीप्लाई किस रेट से कर रहा है वो 800 से पर स्क्वायर मीटर से। तो सबका मल्टीप्लाई आपको कर लेना है। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा देखिए 16 एंड 500, यानी कि जो आपका यहाँ पे ऑप्शन है वो आपका 4 करेक्ट हो जाएगा। आपकी कैलकुलेशन बेहतर होनी चाहिए, ओके, कैलकुलेशन पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए आपको, बिकॉज थोड़ी सी भी मिस्टेक हुई तो आपका ऑप्शन गलत भी निकल सकता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 ये भी आपका वर्ड प्रॉब्लम है, ये भी आपका रेक्टेंगल और पेरीमीटर से रिलेटेड क्वेश्चन है। देख लीजिए किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए थे। क्वेश्चन में आपका है ये 5, the difference between the length and breadth of a rectangle is 23। किसी भी रेक्टेंगल के लेंथ और ब्रेथ का जो डिफरेंस है वो आपका कितना 23। तो मैंने लिख लिया L minus B is equal to 23 equation first, and if its perimeter is 206, इसका पेरीमीटर गिवन है, पेरीमीटर कितना है 206। रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर होता है वो आपका होता है 2 length plus breadth is equal to 206 जो उसमें गिवन था। ओके, मैंने क्या किया यहाँ पे 2 से मैंने इसको कट कर लिया 103 टाइम, ये मैंने इक्वेशन 2 बोल दिया। फिर क्या किया मैंने फर्स्ट और सेकंड को यहाँ पे इजीली हम सॉल्व कर लेंगे, ऐड करेंगे तो बी से B cancel, two L is equal to one hundred twenty six आएगा, तो एल का वैल्यू आ गया 63। ओके, फिर हमें निकालना है अब बी। जब हम बी निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, किसी भी इक्वेशन में आप बी का वैल्यू पुट कर दीजिए, तो 63 minus 23 is equal to V, आपने एल निकाला था 63, मैंने पुट कर दिया 63 माइनस का 23 आपका 40 हो गया। लेंथ भी मिल गया और ब्रेथ भी मिल गया। और आपसे क्वेश्चन में पूछा था एरिया, तो एरिया कैसे निकालेंगे, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो you will get 225 और 20, ओके, 2520 मीटर स्क्वायर। ये आपको ऑप्शन में जहां भी दिखाई देगा वही आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि आपका जो ऑप्शन है यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 6। तो क्वेश्चन नंबर 6 आपका दोस्तों कुछ इस तरीके से है, find the surface area of a 10 centimetre, 4 centimetre and 3 centimetre brick का एरिया, सरफेस एरिया आपको बताना है। तो सरफेस एरिया का जो फॉर्मूला होता है फ्रेंड्स वो आपका होता है two L B plus B H plus का एच एल, because जो कीवर्ड के रूप में ही तो आपका जो ब्रिक होता है तो उसी का यहाँ पे फॉर्मूला आपको यूज़ करना है। तो एल आपका हो गया 10, वी आपका हो गया 4 एंड आपका जो एल है वो आपका कितना हो जाएगा 3। तो सिमिलर आपको यहाँ पे इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देनी है। इजी सी कैलकुलेशन है, I hope इतना तो आप सभी लोग कर ही लोगे। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को ये फॉर्मूले तो याद ही होंगे और याद होने भी चाहिए, because exam में अब काफ़ी कम टाइम रह गया है। तो देख लीजिए इस तरीके के क्वेश्चन बन रहे हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों वो आपका आ रहा है 164। कैलकुलेशन पे ज़्यादा आपको ध्यान देना है, कैलकुलेशन हमारी अच्छी होनी ही चाहिए। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 7। तो क्वेश्चन नंबर 7 और 8 आपको दिखाई दे रहे होंगे। इस एग्जाम में दोनों प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं और दोनों ही क्वेश्चन आपके कॉइन से रिलेटेड है। तो 7 क्वेश्चन आपका दोस्तों ये था, in a simultaneous throw of a two coins को आपको आपने उछाला है, उसको टॉस किया है, तो the probability of at least one head, one head आने का प्रोबेबिलिटी आपको बताना है। ओके, तो चलिए देखिए ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करते हैं। तो मैंने पॉसिबल आउटकम्स यहाँ लिख लिए, मतलब अगर हम दो कॉइन्स को टॉस करते हैं तो क्या-क्या हमारे गिर सकते हैं। हो सकता है दोनों फेसेस हेड ही आ जाए, हो सकता है हेड और टेल आ जाए, हो सकता है टेल और हेड आ जाए, या फिर टेल और टेल दोनों फेसेस पे आ सकता है। यानी कि जो हमारे टोटल पॉसिबल जो आउटकम्स है वो हमारे कितने हो गए, 4 हो गए। और क्वेश्चन में पूछा गया एटलीस्ट वन हेड तो होना चाहिए, तो काउंट करिए हेड कितने नंबर कितने इवेंट्स में आ रहा है, 1, 2 और 3। 3 ऐसे चांसेस बन सकते हैं जिसमें हमारे हेड गिर सकता है। तो आपकी जो प्रोबेबिलिटी होगी, नंबर ऑफ टोटल आउटकम्स नीचे रहते हैं और पॉसिबल ऊपर आता है, ठीक है, जो हमारा रिजल्ट होता है। तो थ्री अपॉन फोर हो गया, यानी कि जो आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका यहाँ पे हो जाएगा थ्री अपॉन फोर। तो अगला क्वेश्चन 8 है, उसमें क्या है, इसमें 3 कॉइन्स के लिए बोला गया है। तो क्वेश्चन नंबर 8 कुछ इस तरीके से था, the 3 coins are tosses, 3 coin को आपने टॉस किया है, what is the probability of a getting at most 2 head. तो मैंने क्या कर रखा है, पॉसिबल आउटकम्स बना लिए। अगर हम 3 कॉइन को टॉस करेंगे तो हमारे पॉसिबल आउटकम्स क्या-क्या हो सकते हैं। हो सकता है तीनों कॉइन्स पे आपका तीनों हेड आ जाए, तीनों टेल आ जाए, हेड टेल टेल आ जाए, टेल हेड आ जाए। तो ऐसे जितने भी आपके पॉसिबल आउटकम्स बनते हैं वो मैंने बना लिए। और आपको याद रखना है, अगर 3 कॉइन्स को हम टॉस करते हैं तो 8 ही हमारे पॉसिबल आउटकम्स बनते हैं। और रिजल्ट क्या पूछा उसने, एट मोस्ट टू, टू से ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको ये लिखना है जिसमें भी हेड नहीं होगा वही आपको देखना है। हेड कितने टर्म्स में आ रहा है आपका, one two three four five six and seven, seven ऐसे जिसमें कम से कम टू तो आपके आ ही रहे हैं, टू और वन। मोस्ट बोलेगा तो आपको वो टर्म्स छोड़ना है जिसमें हेड नहीं होगा। ओके, ध्यान रखिए, मोस्ट टू हेड बोलेगा तो वो टर्म छोड़ना है जिसमें हेड नहीं होगा, यानी कि आपके सेवन रिजल्ट में ऊपर आ जाएगा, पॉसिबल आउटकम्स नीचे रहेगा, रिजल्ट ऊपर आएगा, कितने आपके बन सकते हैं, यानी कि आपका सेवन अपॉन एट हो गया। ओके, सिमिलर अगर टेल के लिए रिलेशन पूछा जाता तो यही पैटर्न हम टेल के लिए फॉलो करेंगे। तो देख लीजिए, अगर कोई भी मिस्टेक है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना सजेशन जरूर दीजिएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन आपका पूछा गया, find the odd one out in three five seven twelve seventeen nineteen. इनमें सबसे अलग नंबर क्या है वो आपको बताना है। देखिए एग्जाम जो हुआ था सही था, इसमें क्या इजी भी क्वेश्चन है, थोड़े ट्रिकी भी हैं, थोड़े से वर्ड प्रॉब्लम वाले भी हैं, तो अच्छा खासे आपके मैथ के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या था, ऑड वन आउट इजीली हम बता सकते हैं because three five seven seventeen हमारा क्या है, ये सब प्राइम नंबर है, ट्वेल्व ही आप में क्या है जो आपका प्राइम नहीं है, तो इसका मतलब क्या हो गया, ऑड वन आउट आपका यहाँ पे ट्वेल्व हो गया, यानी कि जो ऑप्शन नंबर फोर है वो आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। आप सॉल्यूशन देख लीजिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन आपका height and distance some application of trigonometry से पूछा गया है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था, from a point P on a level और ए ग्राउंड, ठीक है, एक पॉइंट है पी जो कि ग्राउंड के लेवल पर है, तो वहाँ से आपका जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है top of the tower, the angle of elevation of the top of a tower is thirty degree. तो हमने पॉइंट यहाँ पे पी मान लेना है, ठीक है, मैंने यहाँ पे ए ले रखा है, तो आप इसको आप पी भी मान सकते हो। तो पी आप एक पॉइंट ले लेना जो कि टावर के टॉप से बी सी एक टावर है, टावर का टॉप ये होगा, तो एंगल बन रहा है थर्टी डिग्री का। ओके, तो if the tower is hundred metre height, जो टावर की हाइट है वो आपकी हंड्रेड मीटर है, तो आपको डिस्टेंस बताना है, distance of a point P from the foot of the tower, tower के फुट से लेके इस पॉइंट का आपको बताना है कितना डिस्टेंस है। तो आप क्या लिखोगे, tan thirty is equal to, हमारा यहाँ पे कौन सा ट्रिग्नोमेट्री रेशियो यूज होगा जिसमें हाइट और बेस होता है वो हमारा टेन होता है, तो tan thirty is equal to perpendicular upon base, आपका परपेंडिकुलर हंड्रेड है, बेस आपको निकालना है, टेन थर्टी का value one by root three होता है, क्रॉस मल्टीपल करोगे तो A B is equal to hundred root three, और रूट थ्री का जो वैल्यू होता है दोस्तों वन पॉइंट सेवन थ्री होता है। जब आप इसका मल्टीप्लाई करोगे तो you will get one hundred seventy three, यानी कि जो आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 11। अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ वीडियो को वापस से प्ले करके देख लीजिए। अगर मैं दोबारा से रिपीट कराऊंगा तो दोस्तों देखो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 11 आपका है, एज से पूछा गया है, problem of based on age. तो दो क्वेश्चन पूछे गए थे आपके। तो क्वेश्चन नंबर 11 है, Sachin is younger than Rahul by 4। जो सचिन है राहुल से 4 ईयर्स यंग है, यानी कि हम राहुल की एज को अगर एक्स मानते हैं तो सचिन उससे 4 साल कम का हो जाएगा। यंगर देन राहुल कितना हो जाएगा फिर एक्स माइनस फोर। जो सचिन की एज होगी वो हो जाएगी x minus four. If their ages are in the respective ratio seven ratio nine, इन दोनों की जो एज का रेशियो वो दे रखा है सेवन रेशियो नाइन, यानी कि सच-, सचिन का और राहुल का जो एज का रेशियो वो अपन वो दे रखा है सेवन अपॉन नाइन। तो आप इजीली यहाँ से कैलकुलेशन कर सकते हो, क्रॉ-, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आप देख लीजिए क्वेश्चन ऐसे बनेगा, तो आपको मिलेगा x is equal to eighteen. तो आपसे पूछा गया सचिन की एज क्या है, तो सचिन हमने क्या माना हुआ है एक्स माइनस फोर, तो सचिन की जो एज आएगी एटीन माइनस का फोर, यानी कि जो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ पे 14 वाला हो जाएगा, जिसमें अभी आपका दिखाई दे। और लेकिन ऑप्शन में आपको देखो 14 नज़र नहीं आ रहा होगा, यानी कि इसमें जो आपका ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 सही माना जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 12। देख लीजिए PREVIOUS YEAR में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए और इसी पैटर्न पर आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइएगा। उम्मीद है आप सभी लोग तैयारी तो अच्छी तरीके से कर ही रहे होंगे। तो क्वेश्चन आपका है Rajeev age after 15 years will be the 5 times his age 5 years back, what is the present age. तो क्वेश्चन में बोला गया जो राजीव की जो एज है आफ्टर 15 ईयर्स, 15 साल बाद उसकी एज की 5 टाइम्स हो जाती है जो 5 ईयर्स बैक हो जाए तो। तो देखो अब मैं समझाता हूँ, राजीव की एज हमने मान ली एक्स, तो क्वेश्चन बोला गया आफ्टर 15 ईयर्स यानी कि एक्स प्लस 15, ओके ये हमने इक्वेशन यहाँ बना लिया। फिर बोला है उसने 5 ईयर्स बैक यानी कि तो एक्स माइनस फाइव जाएंगे, 5 ईयर्स बैक करेंगे तो, तो अब इक्वेशन में क्या गिवन है ऊपर जरा कंडीशन को समझना। तो राजीव की जो एज है 50 after 15 years is equal to 5 times of 5 years back. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे इक्वेशन बना लिया, फिर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको देखो एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, इजी सी कैलकुलेशन है। तो यानी कि जो आपका यहाँ पे ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट हो जाएगा, 10 ईयर्स प्रेजेंट एज उसकी होगी राजीव की। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 13। तो क्वेश्चन नंबर 13 अनदर आपका वर्ड प्रॉब्लम से क्वेश्चन दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 13 है find a number such that when the 15 is subtracted from, okay subtracted from 7 times the number the result is 10 more than twice the number. ठीक है, अब देखो हमने एक नंबर मान लिया एक्स, तो क्वेश्चन में बोला गया था किसी भी नंबर के 7 टाइम में से 15 को सब्ट्रैक्ट करना है, मतलब सेवन एक्स माइनस का 15। ये क्वेश्चन में बोला गया 15 is subtracted from 7 times of a number, seven x minus का 15।
is equal to किसके होता है, टेन मोर देन, मतलब ten more than twice of number, उसी नंबर के ट्वाइस से टेन ज़्यादा होता है। तो टू एक्स ट्वाइस हो गया प्लस का टेन। अब दोनों इक्वल है तो कंडीशन आपको बना लेनी है। फिर इसके बाद इजी सी कैलकुलेशन है, इतना सिंप्लीफिकेशन तो आप सभी को आना भी चाहिए और उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को आता भी होगा। तो जो आपका यहाँ पे ऑप्शन है वो यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। तो ओके, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन फिफ्टीन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन फोर्टीन था आपका टू फिफ्टी टू को एक्सप्रेस करना है प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में, तो इसमें से कौन सा आपका करेक्ट होगा वो आपको यहाँ पे बता देना है। तो करेंगे कैसे, सबसे पहले आप इजीली यहाँ पे फैक्टर कर लीजिए टू फिफ्टी सिक्स के। फैक्टर करने के बाद you will get two multiply two multiply three multiply three multiply seven. तो आप देख लीजिए किस ऑप्शन में आपका ये नंबर दिखाई दे रहे हैं। तो आपका यहाँ पे जो ऑप्शन है वो ए सिंपली हमें इजीली दिखाई दे रहा है, ए करेक्ट हो जाएगा। तो फिफ्टीन क्वेश्चन को देखिए, फिफ्टीन क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है seven thousand five hundred eighty nine minus का question mark is equal to thirty four and thirty four. Okay, question mark के प्लेस पे क्या वैल्यू आएगा वो आपको बताना है। तो मैंने क्या किया, सॉल्व कर रखे जैसे मैंने ऑलरेडी बोला था। तो क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे मैंने यहाँ पे एक्स लिख लिया है। अब एक्स को मैं लेके गया हूँ राइट हैंड पे और इस वाले टर्म को लेके आया हूँ लेफ्ट हैंड पे, तो ये नेगेटिव हो गया और एक्स पॉजिटिव का हो गया। इजीली माइनस करना है तो आपका जो आंसर है यहाँ पे four thousand one hundred fifty five आएगा। देख लीजिए इस तरीके के क्वेश्चन है, थोड़े से टफ हैं, थोड़े से इजी हैं, काफ़ी ज़्यादा इजी हैं। तो लेवल काफ़ी अच्छा था एग्जाम का। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन सेवनटीन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। कुछ क्वेश्चन आपके डायरेक्टली देखते ही बन जाते हैं, कुछ में कैलकुलेशन करनी होती है। तो इन्हीं में से ये क्वेश्चन है, the sum of first five prime numbers. तो फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जो ओनली खुद से ही कट होते हैं। तो क्या हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन और इलेवन हो गया। ठीक है, इन सबको जब आप ऐड करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा ट्वेंटी एट, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो सेवनटीन क्वेश्चन था आपका, द स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर कौन सा होता है? तो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर आपका होता है टू। आप वन को मत टिक कर दीजिएगा। प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, खुद से कट होने चाहिए और वन से भी डिविजिबल होने चाहिए। ऐसे नंबर जिनके दो फैक्टर हों, एक तो इटसेल्फ और एक वन। ओके, उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा, सब कुछ क्लियर होगा। अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ वीडियो को वापस देखिए, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, question number eighteen. Question number eighteen, nineteen, twenty आपको दिखाई दे रहे होंगे, देख लीजिए काफ़ी इजी क्वेश्चन है, इनको मैं समझा नहीं रहा हूँ, आप इजीली इनको कर सकते हो। ऐड करना है इन सब का, जब आप ऐड करोगे तो आपको आंसर मिलेगा यहाँ पे one point one one one. And अगला आपका इजी क्वेश्चन है, डेसिमल से लिया गया था, आपको एडिशन करके आंसर बताना है। जब आप इन सबको ऐड करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा टू 98.946। तो अगला क्वेश्चन 20 देख लीजिए किस तरीके से पूछा गया आपका। 20 एंड 21, 20 इजी था, 50 इंटू टू आपका 100 हो गया, ऐड करोगे तो आपको मिलेगा 220 का जो आंसर होगा वो 3 करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो 21 और देखिए 21 क्वेश्चन क्या है, how many pieces of 85 length can be cut from a rod 42.5 metre. 42.5 metre एक लॉन्ग रॉड है, उसमें से हमें 85 सेंटीमीटर के पीसेस कट करने हैं, तो 42.5 ऊपर लिखना है, 85 नीचे लिखना है। कभी भी हम जब कैंसिल करते हैं रेशियोज, जब हम निकालते हैं डिवाइड करते हैं तो आपके मेजरमेंट सेम होने चाहिए, इसीलिए मैंने मीटर को सेंटीमीटर में चेंज किया है। फिर मल्टीप्लाई करने का देख लीजिए जो आपका आंसर है ईजी सी कैलकुलेशन, तो यहाँ पे आपका आ रहा है 50। ओके, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 22 का आप देखिए यहाँ पे एवरेज से क्वेश्चन है, आपको तीनों सब्जेक्ट, चारों पांचों सब्जेक्ट के आपको नंबर दे रखे हैं, उनका एवरेज बताना है। एवरेज का फॉर्मूला होता है sum of all numbers and divided by numbers. ठीक है, 76, 65, 82, 67, 85 नंबर्स को आप ऐड करिए और डिवाइडेड बाई 5, जितने नंबर होते हैं उतने टर्म से हम डिवाइड कर देते हैं। डिवाइड करने के बाद आपको मिलेगा 75। ओके, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। ओके, मैं समझा नहीं रहा हूँ, इजीली आप देखते हुए चलिएगा, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था एवरेज का। हर एक सब्जेक्ट के आपको नंबर दिए गए हैं, आउट ऑफ 100 में से उनके एवरेज बताने हैं, तो ऐड करके हम जितने सब्जेक्ट होते हैं उतने का डिवाइड कर देते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, question number 23। Question number 23, 24 आपको दिखाई दे रहे होंगे, देख लीजिए इनके किस तरीके के सॉल्यूशन है। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छी तरीके से समझ रहे होंगे। आप इनको देख लीजिए, इन्हीं के अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। तो क्वेश्चन आपका एवरेज is the first 5 multiple of 3, 3 के फर्स्ट 5 मल्टीपल का आपको एवरेज बताना है। एवरेज से दो क्वेश्चन पूछे गए थे, आप तैयार कर लीजिए। सॉरी फ्रेंड, थोड़ी सी यहाँ पे लाइट की प्रॉब्लम हो गई है। ओके, तो सेव थ्री के जो 5 मल्टीपल आप उनको लिख लीजिए, एवरेज उनके निकालने हैं, ऐड करके आप 5 से डिवाइड कर दिए, 5 मल्टीपल बोला है तो जब आप 5 से डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, यानी कि यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो आपका यहाँ पे 2 करेक्ट हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है, रेशियो दिया गया फाइव रेशियो फोर को आपको परसेंटेज में चेंज करना है। परसेंटेज में चेंज करने के लिए हम तो 100 से मल्टीप्लाई करते हैं। आई होप आपको इतना तो आता ही होगा और आना भी चाहिए, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो, तो 4 से 25 टाइम कट हो जाएगा, मल्टीप्लाई करने के बाद आपको मिलेगा 125%। तो ये था हमारा 2014 में जो आपका DEHLI POLICE HC में जो AWO में जो एग्जाम में पूछे गए थे मैथ के क्वेश्चन। उम्मीद है आप सभी लोगों को वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। ओके, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.